ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। ॐ नमो भगवते वासुदेवाय। मुखं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वन्दे श्रीगुरुदीनतारिणं परमानन्दमाधवं श्रीचैतन्यमीश्वरं। नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयं मुदीरयेत्। नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवती उत्तम श्लोके भक्तिर्भवति नैष्टिकी। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे कृष्ण। सभी भक्तों का हृदय से हार्दिक स्वागत है। तीन दिन के अवकाश के बाद Shrimad Bhagavatam Katharup इस सत्र में बहुत ही सुंदर चर्चाएं चल रही हैं। हम परम सौभाग्यशाली हैं, जो ग्रंथ पूजनीय है, जो ग्रंथावतार है भगवान श्री कृष्ण का Shrimad Bhagavatam, उसको हम कथा रूप में कर रहे हैं, जो कि संक्षिप्त में है परंतु हमें महत्वपूर्ण जानकारी उपलब्ध करा रहा है। कृपया करके इस ग्रंथ में पूर्ण रूप से श्रद्धापूर्वक आप श्रवण करें, भाग लें इस अध्ययन में, कथा में। आज बहुत ही संक्षिप्त में पहले हम समझ लेते हैं कि हम राजा पृथु की कहानी कहाँ तक समझे। अब आगे जो है महाराज पृथु के वंश में किस प्रकार प्राचीन बरही और आगे जाके प्रचेता जो है उनका जन्म होता है और उनको कैसे भगवान शिव शिक्षा देते हैं, उससे पहले थोड़ी सी भूमिका कि कहाँ से हम चल रहे थे। राजेंद्र जी।
हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम।
हरे कृष्णा, धन्यवाद।
अंततः जब देखा कि पृथु महाराज वृद्धावस्था से प्रभावित होने लगे हैं तो उन्होंने अपनी सारी संपत्ति अपने पुत्रों में बांटकर वानप्रस्थ के लिए प्रस्थान कर दिया और सारी प्रजा इस निर्णय से बहुत शोकाकुल हुई, शोकाकुल हो रही थी। विदाई से उन्होंने अश्रुपूरित नेत्रों से उनकी विदाई की और तपस जब वो वन में जा रहे थे तो अर्ची देवी माता भी उनके साथ वन में प्रवेश की। वनवास में उन्होंने बहुत कठिन तपस्या की, कंदमूल फल खाए, सूखी पत्तियां खाई और गर्मी में प्रज्वलित अग्नि जलाकर वर्षा ऋतु में बारिश में ठंडे पानी में खड़े होकर बहुत कठोर तपस्या करके उन्होंने अपना ब्रह्मचर्य जीवन के साथ इसका पालन किया और इंद्रियां तथा प्राणवायु को नियंत्रित करने के लिए भी सारी तपस्याएं की थी।
चूंकि सतयुग था तो उन्होंने पृथु महाराज ने अष्टांग योग पद्धति से ये इसका पालन किया। क्योंकि भगवान में उनका बहुत प्रेम था, भगवान के चरणों कमलों में का हमेशा स्मरण करते थे। पृथु महाराज भौतिक शरीर एवं संबंधित वस्तुओं से पूरी तरह से विरक्त हो गए थे। मिथ्या अहंकार की ग्रंथियों को उन्होंने मुक्त कर दिया था। स्पष्ट रूप से उनके हृदय में परमात्मा विराजमान थे और दर्शन करने लगे उसके। पृथु महाराज जहाँ तक प्रत्यक्ष भगवान का निर्देशन प्राप्त कर सकते थे, उन्होंने इस योग की इस बाह्य विधि को त्याग दिया। अंततः उन्होंने स्वाभाविक मृत्यु की प्रतीक्षा से स्वेच्छा से शरीर त्यागने का निर्णय किया। योग की पद्धति विशेष मुद्रा में बैठ गए और उन्होंने वायु को नाभि तक लेके आए और हृदय तक, कंठ तक, फिर उन्होंने दोनों, फिर उसे दोनों भ्रकुटियों के मध्य में स्थित कर लिया। पृथु महाराज अपनी प्राणवायु को कपाल पर स्थित ब्रह्मरंध्र तक ले आए और शरीर को पृथ्वी, जल, अग्नि आदि विभिन्न तत्वों में समाविष्ट करने लगे। एक तरह से ये है कि जिस तरह से सृष्टि की रचना में तत्व एक एक करके आते हैं, उसकी रिवर्स प्रक्रिया में पृथु महाराज ने इस शरीर को त्याग दिया और सभी तत्वों को अपने शरीर से निकाल के और समावेश कर दिया पूरे ब्रह्मांड में। अर्ची महारानी बहुत कोमल हृदय थी और उन्होंने कठोर तपस्या की, पूरा जीवन उन्होंने उनके साथ बिताया। नग्न जमीन पर, भूमि पर सोते हुए केवल फल फूल पत्तियां खा के उन्होंने पृथु महाराज की सेवा की थी। जब पृथु जब अर्ची महारानी ने देखा कि पृथु महाराज ने अपना शरीर त्याग दिया है, उनके शरीर में किसी प्रकार के जीवन का कोई चिन्ह नहीं रहा, तो वे बहुत शोकातुर हुई थी और उन्होंने एक पहाड़ी पर चिता का निर्माण किया और उसमें उनका दाह संस्कार कर दिया। तब अर्ची महारानी ने सारे अनुष्ठान किए। उन्होंने गंगा नदी में जल में तर्पण किया। अन्य देवताओं को प्रणाम करने के पश्चात पृथु महाराज के शरीर की प्रदक्षिणा की और पृथु महाराज के चरण कमलों की चरण कमलों का चिंतन करते हुए स्वयं को अग्नि में प्रविष्ट करके उनमें समाहित हो गई। इस कार्य को देखकर मंदार पर्वत पर बैठे हजारों देवी देवताओं तथा उनकी पत्नियों ने उनकी भूरी भूरी प्रशंसा की, उन पर पुष्प वर्षा की थी। देवता की पत्नियां महारानी अर्ची के विषय में परस्पर चर्चा करने लगी। महाराज पृथु की धर्म पत्नी की जय हो। वे सदैव भगवान विष्णु की सेवा में रत रहीं और देखो किस प्रकार यह सती महारानी बैकुंठ जा रहे अपने पति के साथ हैं। यद्यपि मनुष्य का जीवन अत्यंत अल्प होता है, परंतु इस अल्प जीवन में भगवान की भक्ति करके वह सरलता से भगवत धाम जा सकता है। इसलिए जो व्यक्ति दुर्लभ मनुष्य देह प्राप्त करके इस भौतिक वस्तुओं हेतु कठोर परिश्रम में व्यर्थ गंवा देता है, समझना चाहिए कि वह स्वयं अपना ही दोषी है और बुरी तरह ठगा जाता है।
इस तरह अर्ची महारानी विमान में अपने पति के पीछे पीछे बैकुंठ पहुंच गई। उपसंहार में मैत्री मुनि कहते हैं कि जो व्यक्ति पृथु महाराज के इस चरित्र को श्रद्धा के साथ दृढ़ता से सुनता है, वर्णन करता है, पृथु महाराज के समान ही बैकुंठ लोगों को प्राप्त होता है। यदि कोई निसंतान व्यक्ति आदर पूर्वक इस कथा को सुनता सुनता है तो अनेक संतानों का पिता बनता है तथा निर्धन व्यक्ति धनी बन जाएगा। इस प्रसंग को तीन बार सुनने वाला व्यक्ति समाज में ख्याति प्राप्त करेगा, शिक्ष-, अशिक्षित व्यक्ति महान विद्वान बन जाएगा। दूसरे शब्दों में पृथु महाराज के विषय में श्रवण करना शुभकारी है, समस्त दुर्वाक्यों विखंडित कर देगा। इस तरह से श्रुति फल के साथ ये कथा हमारी समाप्त हुई थी। हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद प्रणाम।
हरे कृष्णा, बहुत बहुत धन्यवाद राजेंद्र जी, बहुत अच्छे से आपने बताया। तो बहुत ही सुंदर बात कही गई थी कि यद्यपि मनुष्य का जीवन अत्यंत अल्प होता है, परंतु इस अल्प जीवन में भक्ति, भगवान की भक्ति करके वह सरलता से भगवान के धाम जा सकता है। ये बहुत महत्वपूर्ण बात हमने देखी। हम सबको भी समझना चाहिए कि हमारा जीवन बहुत अल्प है, बहुत छोटा है, बाकी युगों के तुलना में बहुत ही छोटा जीवन है। उसमें हमें ये मौका मिला है भगवत भक्ति करने का, नाम जप करने का, कीर्तन करने का। उसका हमें पूर्ण रूप से लाभ उठाना चाहिए और भक्ति में संलग्न होना चाहिए। जो व्यक्ति दुर्लभ मनुष्य देह प्राप्त करके इसे भौतिक वस्तुओं हेतु कठोर परिश्रम में व्यर्थ गवा देता है, समझना चाहिए वह स्वयं अपना दोषी, द्वेषी है और बुरी तरह ठगा गया है। ठगा इसलिए गया है क्योंकि इस मनुष्य देह से वो कुछ बहुत बड़ा प्राप्त कर सकता था, और वो क्या था? भगवत भक्ति प्राप्त कर सकता था। लेकिन वो भौतिक वस्तु है, धन संपत्ति, घर, गाड़ियां, ये सब इकट्ठा करके अपने आप को समझ रहा है कि मैंने कुछ प्राप्त कर लिया। एक्चुअल में वो क्या, क्या हो गया उसके साथ? ठगी हो गई है। समझ गए आप? अगर आप दस हजार रुपए लेके जाते हैं और कोई व्यक्ति आपको दस हजार रुपए किलो आलू दे दे और आपके मैं तो दस हजार रुपए के आलू लेके आ गया एक किलो, कितनी बढ़िया बात है। तो इस तरह से कहानी आती है कि एक बार एक गांव वाला व्यक्ति शहर में गया, और शहर में गया तो बहुत बड़ी इमारत थी, लगभग तीस मंजिला इमारत थी। तो गांव वाला व्यक्ति गया और कुछ भक्त लोग समझ गए हैं। <clears throat> तो गांव वाला व्यक्ति जो है वहां खड़े खड़े इमारत गिनने लग गया कि कितने मालों की है, कितने माले उसमें, एक दो तीन चार ऐसे गिन रहा था। तो वहां पर एक व्यक्ति आता है जो शहर का था, बढ़िया से पैंट शर्ट पहना हुआ था। उसने कहा क्या कर रहे हो तुम यहाँ पर? बोले मैं कुछ नहीं, मैं गिन रहा हूँ कितने मालों की बिल्डिंग है।
तुम्हें मालूम है यहां पर अगर ऐसे माले गिनोगे, एक माला गिनने का सौ रुपए लगता है। अरे एक माला गिनने का सौ रुपए, तुमने कितने माले गिने हैं? नहीं नहीं नहीं, मैंने ज्यादा नहीं गिने, मैंने बस बस दस ही गिने हैं। दस गिने, चलो ठीक है, हजार रुपए दो। वो हजार रुपए लिए और वो जो है चला गया। ये गांव वाला व्यक्ति जिसके घर में आया था शहर में, उसके पास गया और जा करके अपनी मूंछों पे ताव लगाने लगा, देखो आज तो मैंने है ना एक शहर वाले व्यक्ति को बेवकूफ बना दिया। बोले कैसे बेवकूफ बनाया तुमने? मैंने टोटल तीस माले गिने थे और मैंने तो मात्र दस मालों के पैसे दिए हैं। वो जो उसका शहर वाला मित्र था या जो भी साथी था, अपने सर पे हाथ रख के बोले भाई तूने उसको बेवकूफ नहीं बनाया, तू बेवकूफ बन गया है, तू ठगा गया है। वैसे ही हम सब लोग भी इस दुनिया में माया के द्वारा ठगे जाते हैं। इस बात को याद रखिएगा, हम माया के द्वारा ठगे जाते हैं। ले क्या सकते हैं? बहुत बड़ा आध्यात्मिक आनंद ले सकते हैं, लेकिन इंद्रिय सुख के द्वारा हम ठगे जाते हैं। इस लाइन को लिख लीजिए कृपया करके, लिख लीजिए, बहुत महत्वपूर्ण लाइन है ये, मुझे भी लिख के भेजिएगा आप में से कोई एक व्यक्ति। हम इस मनुष्य जीवन में, हम के ब्रैकेट में कर लेना आत्मा, आत्मा, आत्मा या हम इस मनुष्य जीवन में भगवत सुख प्राप्त कर सकती हैं, भगवत सुख प्राप्त कर सकती हैं, परंतु माया के इंद्रिय सुख को अधिक श्रेष्ठ मानकर हम ठगे जाते हैं। और इसको अच्छे से मॉडिफाई किया जा सकता है, आप में से कोई सजेस्ट करना चाहे तो कर सकते हैं। हम आत्मा जो कि इस मनुष्य शरीर में, मनुष्य जीवन में भगवत सुख को प्राप्त कर सकते हैं, परंतु माया के द्वारा इंद्रिय सुख को अधिक श्रेष्ठ मानने के कारण हम ठगे जाते हैं।
ठीक है, समझ गए होंगे आप। तो यही पृथु महाराज को पूरी तरह से मालूम था, इसलिए पृथु महाराज सबको छोड़ करके चले गए थे और गृहस्थ आश्रम से त्याग करके वानप्रस्थ में गए पत्नी के साथ। फिर उन्होंने अपना शरीर त्याग दिया। बाद में उसी चिता के अंदर, उसी अग्नि के अंदर अर्ची माता ने, जो कि उनकी पत्नी थी, उन्होंने भी दाह अपना सती कर दिया अपने आप को। और इसका गुणगान सारे देवी देवी देवता गण कर रहे हैं, सारी प्रजा कर रही है, सब गुणगान कर रहे हैं। इसी बीच में जब आगे ये संवाद चल रहा है मैत्रेय मुनि और विदुर जी के बीच में, तो आगे बात आती है, हम इस प्रकार समझेंगे। आइए अध्याय का नाम दे दीजिए, संख्या दे दीजिए 21, संख्या 21। <clears throat> महाराज प्राचीन बरही पुरंजन तथा प्रचेताओं की कथा, चौथा स्कंद है ये। चौथे स्कंद में ही बहुत सारी कथाएं आई हैं, बहुत सारी। चौथा स्कंद महाराज कह सकते हैं जो कि प्रजापति दक्ष थे, भगवान शिव थे, पार्वती थी, सती मैया थी, उद्धव, उद्धव क्या नाम उनका, ध्रुव महाराज थे, और अभी हमने देखा पृथु महाराज थे। तो सब बड़े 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 भक्तों की कथा इस स्कंद में आई है। बहुत अच्छा स्कंद है ये। और अंत में हम देख रहे हैं कि आगे ये प्राचीन बरही के बारे में, पुरंजन के बारे में और प्रचेताओं के बारे में कथा आने वाली है। आज का हमने टाइटल दिया था, कौन बताएगा आज का टाइटल क्या था? यस मीना माता जी बताइए। सभी
प्रचेताओं को शिवजी द्वारा भगवान श्री कृष्ण की भक्ति का संदेश।
प्रचेताओं को भगवान शिव जी द्वारा भगवान श्री कृष्ण की भक्ति का संदेश। हाँ, सभी से निवेदन है, ज्यादातर जो भी लोग वीडियो ऑन करके बैठ सकते हैं वीडियो ऑन करके बैठे, आपके लिए अच्छा रहेगा। विजिताश्व संपूर्ण पृथ्वी का एक छत्र सम्राट बना और उसने अपने चार छोटे भाइयों को विभिन्न दिशाओं का राज्यपाल नियुक्त किया। ये विजिताश्व कौन था? पृथु महाराज का बेटा था और इनके और भी चार भाई थे, उनको अलग अलग दिशाओं के राज्यपाल नियुक्त किया। और विजिताश्व ने क्या किया था? इनको नाम से आप पहचान सकते हैं, विजिताश्व। उन्होंने जो इंद्र ने घोड़ा चुराया था उसके ऊपर विजय प्राप्त कर ली थी, वापस लेके आ गए थे। उस समय जब देवराज इंद्र पृथु महाराज के यज्ञ से बार बार घोड़े को चुरा रहे थे, विजिताश्व ने उन्हें देख तो लिया था, परंतु उनकी महान स्थिति का स्मरण करते हुए उन पर आक्रमण नहीं किया। इंद्र की क्या महान स्थिति थी? किस महान स्थिति के कारण इंद्र को माफ कर दिया या उनके ऊपर आक्रमण नहीं किया?
क्योंकि वे साधु का वेश धारण करके।
क्योंकि वो विष्णु भगवान के सहयोगी थे,
यस, नहीं मतलब साधु
देवताओं के राजा थे ना।
देवताओं के राजा थे।
का वेश धारण करके आए थे, साधु का वेश धारण करके आए थे। कहानी है, कहानी तो नहीं भूलनी चाहिए ना।
साधु का वेश धारण करके आए थे, इसलिए उन्होंने माफ कर दिया था। इंद्रदेव उनके इस व्यवहार से अत्यंत प्रसन्न हो गए। इंद्र भगवान प्रसन्न हो गए, इंद्र जी कि कितने बड़े दयालु है विजिताश्व कि मेरे इस वेश को देख करके उन्होंने मुझे माफ कर दिया। उन्होंने विजिताश्व को स्वेच्छा से प्रकट और अप्रकट होने की शक्ति प्रदान की, इसलिए महाराज पृथु के ज्येष्ठ पुत्र विजिताश्व का एक और नाम हुआ अंतर्धान। तो विजिताश्व का एक और नाम है अंतर्धान। ठीक है, ये महाराज पृथु के ही संतान है, उन्हीं के ही बेटे हैं। तो हमने देखा महाराज पृथु और महाराज पृथु जो है उनके बेटे कौन हुए? विजिताश्व। और विजिताश्व का एक और नाम क्या पड़ा? अंतर्धान। ठीक है, अभी हम इसको आगे समझने जा रहे हैं। अपनी पत्नी शिखंडिनी शिखंडिनी से महाराज अंतर्धान ने तीन पुत्र उत्पन्न किए, पावक, पवमान और शुचि। ये तीनों पूर्व जन्म में अग्नि देवता थे और वशिष्ठ मुनि के शाप से उन्हें मनुष्य के रूप में जन्म लेना पड़ा। ठीक है, ये भी एक कथा आती है वशिष्ठ मुनि ने क्या शाप दिया वगैरह। तो विजिताश्व की अंतर्धान की एक पत्नी है, उनका नाम है शिखंडिनी, और उनसे उनको तीन पुत्र हुए, पावक, पवमान और शुचि। और ये तीनों जो है अग्नि देवता थे और वशिष्ठ मुनि के शाप के कारण मनुष्य रूप लिए थे और अंतर्धान या जो विजिताश्व है उनके पुत्र के रूप में ये अग्नि देवता आए। अष्टांग योग के पालन द्वारा विजिताश्व के इन तीन पुत्रों ने अपनी मूल को पुनः प्राप्त कर लिया, अर्थात वापस से वो देवता बन गए, वापस अग्नि देवता बन गए। अपनी दूसरी पत्नी नभस्वती, तो ये जो महाराज अंतर्धान है विजिताश्व, उनकी दो पत्नियां हुई, एक हो गई शिखंडिनी और एक हो गई नभस्वती। आप अपना खुद का एक फैमिली ट्री बना सकते हो, उसमें से लिख सकते हो। Bhagavatam फैमिली ट्री हम दिखाएंगे आपको। अपनी दूसरी पत्नी नभस्वती के गर्भ से महाराज अंतर्धान ने चौथा पुत्र प्राप्त किया, जिसका नाम था हवीरधान। ठीक है, चूंकि महाराज अंतर्धान न तो अपनी प्रजा से कर वसूलना चाहते थे और न ही उन्हें दंडित करना चाहते थे, उन्होंने अनेक यज्ञ करने का बहाना बनाकर भरी युवावस्था में ही अपने राजकार्यों से संन्यास ले लिया। अब राजा बनोगे तो क्या करना पड़ेगा? प्रजा को दंड भी देना पड़ेगा, जो बुरे लोग होंगे उनको दंड देना पड़ेगा और कर वसूलना पड़ेगा और कर वसूल करके वापस राज्य की सेवा में लगाना होगा। ये सब नहीं चाहते थे विजिताश्व, क्योंकि आप देख सकते हैं पहले से इनका हृदय कैसा था, दयालु था, कृपालु था। इंद्र को उन्होंने बख्श दिया था, छोड़ दिया था और उसी बात से प्रसन्न होकर इंद्र ने उनको वरदान दिया था।
तो ये जो है अपने युवा अवस्था में, भरी युवा अवस्था में अपने राज कार्यों को छोड़ दिया, अपनी पत्नियों को छोड़ दिया और उन्होंने संन्यास ले लिया, सीधा संन्यास, ठीक है। यद्यपि बाह्य रूप से वे इन कर्म कांडीय कार्यों में व्यस्त दिखते थे, परंतु एक महान भक्त होने के कारण वे निरंतर भगवान की महिमाओं के श्रवण एवं कीर्तन में रत रहते थे। इस प्रकार विशुद्ध भक्ति योग का पालन करते हुए उन्होंने अत्यंत सहजता से भगवत धाम में प्रवेश करके जीवन की सर्वोच्च, जीवन के सर्वोच्च लक्ष्य को प्राप्त कर लिया। कितना सहजता से लिखा हुआ है ना, कि सहजता से, कितना सहजता से लिखा हुआ कि सहजता से उन्होंने भगवान के धाम में प्रवेश करके अपने जीवन के सर्वोच्च लक्ष्य को प्राप्त कर लिया। एक बार इमेजिन कीजिए, क्या हमारे कर्म कहीं इस प्रकार के हैं जिसमें कहीं ऐसा लिख दिया जाए गलती से, या हम खुद ही एक बार लिखने की ट्राई करें कि Harinam das ने भक्ति का अभ्यास करके अपने जीवन के अंत में भगवत धाम में प्रवेश कर लिया। संभव नहीं है। इतना जो महान भक्त थे, उन महान भक्तों को ही ये विशुद्ध भक्ति योग का पालन संभव है। हम अभी जो है, जो भक्ति पालन कर रहे हैं वो कैसी है? मिश्रित भक्ति है, कर्म मिश्रित भक्ति है, कर्म ज्ञान मिश्रित भक्ति है। और धीरे धीरे हम अभ्यास करते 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 विशुद्ध भक्ति की तरफ आगे बढ़ेंगे। तो उन्होंने भगवत धाम को प्रवेश कर लिया और जो कि जीवन का सर्वोच्च लक्ष्य है। <clears throat> महाराज हवीरधान, जो कौन थे? जो कौन थे महाराज हवीरधान?
उनकी
उनकी दूसरी पत्नी का
चौथा बेटा।
सरस्वती के
उनकी दूसरी पत्नी के से प्राप्त पुत्र थे,
बेटा।
चौथा बेटा।
ठीक है, विजिताश्व की दूसरी पत्नी से प्राप्त पुत्र थे।
विजिताश्व।
तो हवीरधान महाराज बन गए। हवीरधान ने अपनी पत्नी हवीरधानी के गर्भ में छह पुत्रों को जन्म दिया, बर्हिषत, गया, शुक्ल, कृष्ण, सत्य, जितव्रत। इनमें से ज्येष्ठ बर्हिषत, जो प्राचीन बरही के नाम से भी जाने जाते हैं। थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान देंगे, बर्हिषत भी बोल दो या प्राचीन बरही बोल दो, दोनों एक ही को वो नाम कह रहे हैं। मैं आपके सामने इसकी स्क्रीन शेयर कर रहा हूं, एक बार देख लीजिए कृपया करके। ये जो फैमिली ट्री हमने देखी हुई है पहले भी, आपको ग्रुप में भी ये पूरा का पूरा भेजा हुआ है। तो हम देखेंगे यहाँ पर, यस, थोड़ा बड़ा कर देते हैं आपके लिए। ये एडवर्टाइज बीच में आ गया। hare krishna, जी। तो हमने देखा था कि जो महाराज ध्रुव थे उनके पुत्र हुए, और उनके बाद में हमने देखा कि छठे मनु, छठे मनु में भी उन्मुख, और उन्मुख के बेटे अंग, और अंग की पत्नी सुनीता थी, और अंग की जब मृत्यु हो गई थी तो वेन को राजा बना दिया गया। वेन का भी उनको मृत्युदंड दिया गया, पर उनके शरीर को चरण किया गया, पैरों को चरण किया, थाइस को चरण किया, तो कौन निकले? निषाद सिंफुल रेश, अर्थात निषाद प्रजा निकली, निषाद परंपरा हुई आगे। और इधर देखेंगे तो पृथु महाराज जो है वो प्रकट हुए और उनकी पत्नी अर्ची, जो दोनों एक साथ प्रकट हुए थे। और उसके बाद हम देख रहे हैं कि पृथु महाराज के पांच पुत्र थे, चार ये अलग पुत्र बता दिए, और विजिताश्व, और जो हम पढ़ रहे हैं अभी ये विजिताश्व हो गए। विजिताश्व के जो है दो पत्नियां थी, तो एक पत्नी से तीन पुत्र हुए जो यहाँ पर दिखाए गए, जिनका नाम था, पत्नी का नाम था शिखंडिनी। और दूसरी तरफ जो है हविर्धान हुए जो कि नभस्वती से हुए। और हविर्धान के अब देख रहे हैं हम कि छह पुत्र हुए, तो एक पांच अलग पुत्र हो गए, और उनमें से एक मुख्य पुत्र बर्हिषत, या आगे जाके इसको क्या कहा जाएगा, प्रजापति या प्राचीन बर्हि या बर्हिष्मान, ये इनके अलग अलग नाम बताए जा रहे हैं। आगे इन्हीं बर्हिषत से, प्राचीन बर्हि से दस पुत्र होंगे, और हम देखेंगे आगे इन आ, बहुत ही सुंदर कथा आगे आने वाली है जो हम आगे समझेंगे। यहां तक क्लियर है? ठीक है। महाराज हविर्धान ने अपनी पत्नी हविर्धानी के गर्भ से छह पुत्रों को जन्म दिया। बर्हिषत, गय, शुक्ल, कृष्ण, सत्य और जितव्रत। इनमें से ज्येष्ठ बर्हिषत, जो प्राचीन बर्हि के नाम से भी जाने जाते हैं, विभिन्न यज्ञ करने में अत्यंत दक्ष थे। साथ ही उन्होंने अष्टांग योग पद्धति में भी दक्षता प्राप्त की थी, इसलिए उन्हें प्रजापति का स्थान प्रदान किया गया। तो अब ये कौन बन गए? प्रजापति महाराज बर्हिषत। यहां पर ये नाम याद रखना होगा, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे। पहले भी थे प्रजापति दक्ष थे, तो यहां पर कौन है अब ये? प्रजापति महाराज प्राचीन बर्हिष या बर्हिषत। ठीक है, तो प्रजापति का स्थान प्रदान किया गया। ब्रह्मा जी के आदेश से प्राचीन बर्हि ने समुद्र की पुत्री शतद्रुति से विवाह किया, जो नवयुवती तथा अत्यंत सुंदरी थी। ठीक है, समझ रहे हैं आप? कंटिन्यू कैसे कैसे माता जी लोग, प्रभु जी लोग ज्यादा कनेक्ट कर पाएंगे आसानी से। महाराज हविर्धान जो है वो बेटे थे किसके? विजिताश्व के, और उनके हविर्धान के छह पुत्र हुए, बर्हिषत आदि। तो बर्हिषत जो है मुख्य पुत्र हैं, उन्होंने फिर जो है ब्रह्मा जी के आदेश पर शादी की समुद्र की पुत्री शतद्रुति से।
सुंदर वस्त्र तथा आभूषणों से सुसज्जित शतद्रुति ने जब विवाह स्थली में प्रवेश किया और अग्नि के फेरे लेने लगी, उस समय अग्निदेव उससे आकर्षित हो गए। जिस प्रकार कुछ समय पूर्व उनके मन में शुकी का भोग करने की इच्छा उठी थी, अब उनका मन शतद्रुति के प्रति कामुक हो उठा। इतना ही नहीं, उस सभा में उपस्थित समस्त देवगण, असुर तथा महान ऋषि शतद्रुति के नुपुरों की झंकार मात्र से उद्विग्न हो उठे थे। तो यहाँ कहने का अर्थ है कि ये जो इवन दो अग्निदेव है वो, जो कि सबको क्या करते हैं, प्योरीफाई करते हैं, शुद्ध करते हैं, लेकिन वो इतनी ज्यादा आकर्षक थी ये शतद्रुति कि उसकी सुंदरता को देख करके स्वयं अग्निदेव आदि देवता भी आकृष्ट हो गए। यहाँ पर मुख्य रूप से बार बार जब इस प्रकार से ये पॉइंट्स आते हैं, यही बात हमें बताने के लिए कि भौतिक जगत में ये आकर्षण बहुत ज्यादा है, ये भौतिक जगत में ये आकर्षण बहुत ज्यादा है और इसी के इर्द गिर्द ये पूरी दुनिया भ्रमण कर रही है। पूरी दुनिया में जितने भी लोग हैं इसी के इर्द गिर्द इर्द गिर्द काम करते हैं, इसी के आसपास कार्य कर रहे हैं। इसी बात को बार बार हाईलाइट करने के लिए ये हमें बताया जा रहा है, समझाया जा रहा है और Bhagavatam में ये लीला हो रही है। यहां तक कि यहां पर कहा गया है किसकी झंकार से, नुपुरों की झंकार से। जैसे वशिष्ठ मुनि थे वो भी छन छन सुन करके वो भी विचलित हो गए थे, उसी प्रकार से यहाँ पर नुपुरों की झंकार से आ, सब लोग उद्विग्न थे, लेकिन कुछ गलत घटना नहीं हुई और महाराज जो बर्हिषत थे, प्राचीन बरही थे, उनकी शादी शतद्रुति से हो गई। तत्पश्चात महाराज महाराज प्राचीन बरही ने अपनी पत्नी के गर्भ से दस पुत्रों को जन्म दिया और वे इस जगत में प्रचेता के नाम से विख्यात हुए। अब देखिए, प्राचीन बरही ने भी जो है अपनी पत्नी से, जिसका नाम क्या था, शतद्रुति, उससे दस पुत्र प्राप्त किए और उनका नाम क्या हुआ, प्रचेता, जो भी अभी हमने फैमिली ट्री में देखा था। अब हम आपको ये श्लोक दिखा देते हैं जहां पर इनका नामकरण हुआ था। कृपया करके यहाँ देख सकते हैं आप स्क्रीन के ऊपर। इस श्रीमद् भागवत के चौथे स्कंद का चौबीसवां अध्याय है और उसमें ये श्लोक संख्या तेरह है। प्राचीन बर्हिषः पुत्रा शतद्रुत्या दशा भवन तुल्य तुल्य नाम व्रताः सर्वे धर्मस्नाताः प्रचेतसः। धर्मस्नाताः धर्मस नाता प्रचेतसः। तो राजा प्राचीन बरहीन के बरही ने शतद्रुति के गर्भ से दस पुत्र उत्पन्न किए। वे सभी समान रूप से धर्मात्मा थे और प्रचेता नाम से विख्यात हुए। तो ये जो प्रचेता है ये यहाँ पर आ रहा है। अब कोई बता सकता है ये थोड़ा सा कनेक्शन कुछ याद आया? ये प्रचेता की कहानी क्यों सुना रहे हैं, क्यों बात आ रही है प्रचेता की? किसी को याद आया? किसी को याद आया आप में से प्रचेता की बात यहाँ पर क्यों आ गई है कि हाँ हाँ आप समझ गए।
प्रभु नारद मुनि ने नारद मुनि ने तीन कुछ।
यस, नारद मुनि ने जो है ध्रुव महाराज के बारे में इन प्रचेताओं को बताया था। ध्रुव महाराज का गुणगान इन प्रचेताओं को किया था और ये इनकी पीढ़ी में आते हैं जो कि बहुत आगे जाके आते हैं। तो ये कौन थे प्रचेता, इस प्रश्न को पूछा था विदुर जी ने। किससे? मैत्रेय मुनि से। तो उसके उत्तर में ये सारी परंपरा चल रही है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> यह इतिहास सत्ययुग का है, इसलिए जब प्राचीन बरही ने अपने पुत्रों को विवाह करके संतानोत्पत्ति का आदेश दिया, उस समय प्रचेताओं ने सर्वप्रथम तपस्या करने का निश्चय किया। दस हजार वर्षों तक तपस्या करने के उद्देश्य से वन में चले गए। कितने पुत्र थे? इशारा करके बताएंगे, इशारा करके, बोलना नहीं है। कितने पुत्र थे प्राचीन बरही के? दस पुत्र। दस पुत्रों ने कितने वर्षों तक तपस्या करने का प्रयास किया, प्लान किया? दस हजार वर्षों।
दस हजार।
ठीक है, आगे बढ़ रहे हैं। तो ये भी हम पहले बता चुके हैं कि जीवन में अगर गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करने का आदेश मिला है तो उससे पहले ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना चाहिए। इसलिए ये चार आश्रम बताए गए हैं, ब्रह्मचारी, गृहस्थ, वानप्रस्थ और संन्यास। ब्रह्मचर्य व्रत का अगर पालन करते हैं, आप अभ्यास करते हैं, तो आप आसानी से अपने गृहस्थ जीवन में आध्यात्मिकता के साथ में ये जीवन बिता सकते हैं और अपने उद्देश्य से कभी भटकेंगे नहीं। उद्देश्य पूरा का पूरा माइंड में क्लियर रहेगा। नेक्स्ट, वन में भ्रमण करते समय वे एक सरोवर के पास पहुंचे। वह सरोवर किसी महात्मा के मन के समान शांत तथा उद्विग्न था। तो अर्थात एक महात्मा का मन कैसा होना चाहिए? शांत और अनुद्विग्न, अर्थात उद्विग्न नहीं होना चाहिए, बार बार विचलित होने वाला। हाँ, बहुत ही सुंदर बात कही गई है, महात्मा का मन ऐसा होना चाहिए। इतना ही नहीं, उस सरोवर में निवास करने वाले, अब एक बार थोड़ा सा और ध्यान रखिएगा, जैसे महात्मा शब्द कहा जाए तो वो टीवी वाला महात्मा मत लेके आइएगा, बड़े बड़े बाल, दाढ़ी और वही महात्मा जी। आप भी महात्मा हैं। जो भी व्यक्ति भगवान का भक्त है, जो इन गुणों के साथ में है, वो महात्मा है।
तो आ, महात्मा के जिससे जिस प्रकार से महात्मा जो है शांत होता है, वैसे ही सरोवर पूरा शांत था। उस सुंदर सरोवर के पास पहुंचे। इतना ही नहीं, उस सरोवर में निवास करने वाले जलचर भी अत्यंत शांत तथा प्रसन्न दिख रहे थे। विभिन्न रंगों के कमल पुष्प उसके जल में खिले थे।
लड़ी।
उर्मिला माता जी, उर्मिला माता जी माइक बंद कर दीजिए ना, धन्यवाद। माइक का ध्यान रखिए उर्मिला माता जी, उर्मिला माता जी धन्यवाद। इतना ही नहीं, उस सरोवर में निवास करने वाले जलचर भी अत्यंत शांत तथा प्रसन्न दिख रहे थे। विभिन्न रंगों के कमल पुष्प उसके जल में खिले थे। तट पर हंस, चक्रवाक, कारडव, कारंडव एवं अन्य जल पक्षी विचरण कर रहे थे। फूलों से लदे वृक्षों ने सरोवर को घेरा हुआ था तथा वायु मदमत्त मधुमक्खियों की गुंजार से भरी थी। इस स्वर्गीय वातावरण के साथ साथ प्रचेतागण मधुर संगीत ध्वनि सुनकर विस्मित थे। वन भ्रमण करके कहाँ पहुंचे? एक सुंदर सरोवर पर। और वहां पर कौन कौन थे? बहुत अलग अलग रंग के कमल पुष्प थे। वहां पर जो है जानवर भी जो थे, जलचर भी थे, वो भी शांत थे। सब कुछ अच्छा वातावरण था। भंवरे वहां पर भिनभिना रहे थे, उनकी ध्वनि से पूरा वायुमंडल भरा हुआ था। उसी समय वहां पर मधुर संगीत जो है उनको सुनाई देने लगता। बोले ये कहाँ से आ रहा है, मधुर संगीत कहाँ से आ रहा है? ठीक है, प्रतीत होता था मानो वे सब विभिन्न वाद्य यंत्र निकट ही कहीं बज रहे थे। तभी अकस्मात उस सरोवर से शिवजी अपने गणों सहित प्रकट हो गए। उनके साथ प्रकट हुए अनेक गायक उनका गुणगान कर रहे थे। शिवजी के शरीर का रंग पिघले हुए सोने के समान दैदीप्यमान था और उनका गला, उनका कंठ नील वर्ण था। उनके आकर्षक चेहरे पर तीन नेत्र थे जो अपने भक्तों पर कृपा पूर्वक दृष्टिपात कर रहे थे। अपने सम्मुख शिवजी को प्रकट हुआ देख प्रचेतागण आश्चर्यचकित रह गए और तुरंत भूमि पर लेटकर उनके चरण कमलों पर प्रणाम किया। तो जैसे ही शिवजी को देखा उन्होंने दंडवत प्रणाम किया। हे शिव, हे भोलेनाथ, हे शंभु, प्रणाम स्वीकार करें। रुद्र रूप में भगवान आए। प्रचेतागण जो है उस सरोवर के पास में थे और उसी समय सरोवर से ही प्रकट हो गए भगवान शिव उनके बहुत सारे भक्तों के साथ में। ये देख सकते हैं आप, दर्शन कर सकते हैं। ये प्रचेतागण है, टोटल काउंट कर लीजिए, दस है ये, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, ठीक है। दो दो जल में है, बाकी सब बाहर है। दो चार पांच छह सात आठ नौ दस, ठीक है। बाकी वहां पर शिव जी पहुंच गए हैं। वहां पर बहुत सारे हंस हैं और आ, कमल पुष्प है अलग अलग रंग के। ये प्रचेतागण वहां पर तपस्या करने के लिए गए हुए थे। शिव जी ने उनको दर्शन दिए। जैसे दर्शन दिए उन्होंने शिव जी को दंडवत प्रणाम किया। आगे बढ़ते हैं।
शिवजी इन राजकुमारों से अत्यंत प्रसन्न हो गए। एकदम से दिमाग में कॉन्ट्रडिक्शन आ रहा है, क्या बोला? राजकुमार। और अभी फोटो देखी वो कैसे दिख रहे थे? एकदम महाराज स्वामी जी महात्मा दिख रहे थे। समझिए इस बात को। जस्ट एग्जाम्पल के तौर पर कहना चाहूंगा, हमारे भारत के एक बहुत बड़े डायमंड मर्चेंट हैं, उन्होंने भी यही काम किया था कि जब भी कोई राजा होता है वो अपने पुत्रों को गृहस्थ आश्रम या शासन देने से पहले उनको ट्रेनिंग देता है, उनको ब्रह्मचार्य आश्रम में भेजता है, उनको तपस्या करने के लिए भेजता है। तो जस्ट उदाहरण के तौर पे बता रहा हूं कि भारत एक बहुत बड़े डायमंड मर्चेंट है गुजरात के सूरत के। उन्होंने अपने बेटे को पूरी पढ़ाई होने के बाद मात्र छह हजार रुपए दिए और उसको बोला तुम जाओ, मोबाइल भी दे दो हमें, अपना आइडेंटिटी कार्ड भी दे दो हमें, ये सब कुछ दे दो और तुम जाओ अपना जीवन जियो। लगभग ऐसा सुना मैंने, याद है मुझे वो घटना। तीन महीने के लिए उसको बाहर रहना पड़ा और वो कभी किसी पंचर की दुकान पे या किसी मिठाई की दुकान पे या किसी बेकरी की दुकान पे या किसी जूता बेचने की दुकान पे वो काम करके अपने आजीविका चला रहा था। पूरा इसका केस स्टडी है, आप देख सकते हैं। उस डायमंड मर्चेंट का उद्देश्य ये था कि मेरा बेटा समझे कि पैसा कितना मुश्किल से कमाया जाता है। ऐसे ये धन संपत्ति, ये शक्ति, ये पावर, ये राजा की पोजीशन ऐसे ही मिल जाती है तो हम इसका दुरुपयोग कर लेते हैं। तो ये रियल घटना है, भारत की घटना है, सूरत की घटना है और एक व्यापारी की घटना है। आज भी आप टाइप करके देख सकते हैं, टाइम्स ऑफ इंडिया आदि वगैरह सब न्यूज़पेपर ने इस बात को कवर किया था। मैंने ये बात इसलिए बोली है क्योंकि हर एक राजा चाहता था उसका बेटा भी इस प्रकार से प्रजा की समस्याओं को समझे, धन संपत्ति कैसे कमाई जाती है उसको समझे और फिर उसको राज्य शासन आदि दिया जाए। तो ये जो राजकुमार जो देख रहे हैं आप, जो तपस्या करने गए हुए, ये भी इसी उद्देश्य से वहां तपस्या करने के लिए आए हैं। अत्यंत उदारतापूर्वक मुस्कुराते हुए उन्होंने आ, उन दस भाइयों से कहा, हे प्राचीन बरही, शिवजी बोल रहे हैं, ठीक है, बहुत ही सुंदर लाइन है, ध्यानपूर्वक सुनना। अब ये हमारे जीवन के जो कृष्ण भक्त हैं उनकी इस भक्ति को आज पूरा एकदम से पंप मिलने वाला है, बूस्ट मिलने वाला है, एनर्जी मिलने वाली है, पावर मिलने वाली है, और कितना वोट का झटका मिलने वाला है वो आप बताएंगे, ठीक है। तो हे प्राचीन बरही के पुत्रों, तुम्हारा सब प्रकार से मंगल हो। मैं तुम्हारे यहां आने के उद्देश्य से भली भांति परिचित हूं और इसलिए तुम पर कृपा करने के लिए प्रकट हुआ हूं। तुम जान लो कि जो व्यक्ति भगवान कृष्ण का अनन्य भक्त होता है वह मुझे अत्यंत प्रिय है। आज तक सुना था भगवत गीता क्लास में, आज तक Bhagavatam क्लास में सुना था, आज आप पढ़ रहे हैं अपनी इन दो आंखों से, और इसका श्लोक आपके सामने प्रस्तुत किया जा रहा है। मुझे नहीं लगता कि आप कम खुश होंगे या कहीं पर भी आपकी खुशी में, मुस्कुराहट में, चेहरे पे कुछ कमी आएगी और आप पूरा आनंद से भर गए होंगे। और मैं यहाँ पर वो आपके सामने श्लोक प्रस्तुत करना चाहता हूँ। श्लोक संख्या 28 है ये, बहुत ही सुंदर श्लोक है। हाँ, श्लोक संख्या 24, 27, 28, यस, बहुत सुंदर तात्पर्य दिए प्रभुपाद जी ने इनके अंदर, हमें पढ़ने चाहिए, लेकिन हम अभी कथा रूप में कर रहे हैं इसलिए थोड़ा सा आगे बढ़ रहे हैं जल्दी जल्दी। स्क्रीन पे देखिए सब लोग वो श्लोक जो हर एक कृष्ण भक्त के मन में भक्ति को और 10 गुना बढ़ा देता है। देख पा रहे हैं आप सब लोग? यस नो, एक जना बोल दीजिए।
यस प्रभु जी, दिख रहा है।
ठीक है, देखिए क्या कहा गया है। यह परम रहन, यह परम हंसम सह साक्षात त्रिगुणाद्विजीव संगीतात् भगवंतं वासुदेवं प्रपन्नः सप्रियो हि मे। भगवंतं वासुदेवं प्रपन्न, प्रपन्न मतलब जो सरेंडर्ड है भगवान वासुदेव को, भगवान को, परम भगवान, सप्रियो ही मे, वो, वो से सप्रियो ही में, वो मुझे ही, ही शब्द का अर्थ है निसंदेह, मुझे अत्यंत प्रिय है। उसका कारण भी संक्षिप्त में प्रभुपाद जी तात्पर्य बताएंगे, उसको भी हम समझेंगे। शिवजी ने कहा, जो व्यक्ति, जो व्यक्ति प्रकृति तथा जीवात्मा में से प्रत्येक के अधिष्ठाता भगवान कृष्ण के शरणागत है, वह वास्तव में मुझे अत्यधिक प्रिय है। हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल। कौन बोल रहे हैं? स्वयं भगवान शिव बोल रहे हैं। चेहरे पे खुशी है, प्रसन्नता है, कहीं पे कुछ गलत डायरेक्शन नहीं है। Bhagavatam की गाइडेंस है, प्रभुपाद जी गाइड कर रहे हैं, प्योर डिवोटी गाइड कर रहे हैं। शिवजी प्योर डिवोटी है, और कोई भी प्रभुपाद जी प्योर डिवोटी होने के नाते आप, आपको दूसरे प्योर डिवोटी से भटकाएंगे नहीं, उनकी सही परिस्थिति को, सही स्थिति को बताएंगे। और संक्षिप्त में बोलूं तो शिवजी कई बार अपने भक्तों से ज्यादा प्रसन्न नहीं होते। क्यों? क्योंकि उनके भक्त जो है यही मांगते रहते हैं, धनम देहि, रूपम देहि, भार्याम देहि, देहि देहि, और वो कृष्ण भक्तों से खुश हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो क्या मांगते हैं? भक्ति दे दो, सेवा दे दो, भक्तों की संगति दे दो, नाम जप दे दो, बस यही मांगते हैं। उनको ज्यादा इंटरेस्ट, मजा शिवजी को किन की तरफ आता है? उनके जैसे भक्ति कर रहे भक्तों की तरफ।
थोड़ा सा तात्पर्य पढ़ना चाहूंगा मैं और फिर आगे बढ़ेंगे हम। शिव जी खुद कह रहे हैं कि मैं कृष्ण भक्तों से, हे प्रचेताओ, मैं तुम्हारे से बहुत प्रसन्न हूं और इस प्रकार से आप मेरे को बहुत प्रिय हैं। <clears throat> अब शिवजी कारण बताते हैं कि वे राजकुमारों के समक्ष साक्षात क्यों आए। कारण कारण था कि सभी राजकुमार भगवान कृष्ण के भक्त थे, जैसा कि श्रीमद् भगवत गीता के आठवें अध्याय के आठवां अध्याय है कि सातवां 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 सातवें अध्याय के उन्नीसवें श्लोक में कहा गया है, बहुनाम जन्म नामन्ते ज्ञानवान माम प्रपद्यन्ते वासुदेवं सर्वमिति समात्मा सुदुर्लभ। अनेक जन्म जन्मांतरों में जो ज्ञानी होता है वह मुझे सब कारणों का कारण जानकर मेरी शरण ग्रहण करता है, ऐसा महापुरुष दुर्लभ है। आप सब लोग जो इस कथा में बैठे हो वो दुर्लभ हो। क्यों? क्योंकि ज्यादातर लोग क्या चाहते हैं? धन, संपत्ति, वैभव। बहुनाम जन्म नाम अंते ज्ञानवान माम प्रपद्यन्ते। जो ज्ञानवान हो जाते हैं वो मेरी शरण में आते हैं, फिर वो देवी देवताओं के आदि के शरण में नहीं जाते हैं, मात्र मेरी शरण ग्रहण करते हैं। तो प्रभुपाद जी कह रहे हैं कि भगवान शिव जी कारण बता रहे हैं कि वो क्यों प्रकट हुए हैं प्राचीन बरही वगैरह के समक्ष। आइए आगे पढ़ते क्या कहा गया है। सामान्य पुरुषों को शिवजी विरले, सामान्य पुरुषों को शिवजी विरले ही दर्शन देते हैं। इसी प्रकार वासुदेव कृष्ण की शरण में जाने वाले व्यक्ति भी विरले ही हैं, क्योंकि पूर्णतः भगवान की शरण में आए हुए लोग दुर्लभ है। स महात्मा स दुर्लभ सुदुर्लभ। फलतः शिवजी विशेष रूप से प्रचेताओं को देखने आए थे, क्योंकि वे सब भगवान वासुदेव के पूर्णतः शरणागत थे। वासुदेव का उल्लेख भगवान के प्रारंभिक मंत्र में भी हुआ है, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। चूंकि वासुदेव चरम सत्य हैं, अतः शिव जी स्पष्ट कहते हैं कि जो भगवान वासुदेव कृष्ण वासुदेव का भक्त हैं और श्री कृष्ण का शरणागत हैं, वह मुझे अत्यंत प्रिय है। बोलो भगवान भोले शंकर भगवान शिव रुद्र की जय। तो आज के बाद कभी ये मत सोचना कृष्ण भक्ति कर रहा हूं शिवजी नाराज हो गए तो, हाँ, भोलेनाथ जी को तो मैं चढ़ा ही नहीं रहा जल, उनको तो दूध नहीं चढ़ाया, अभी शिवरात्रि आ रही है उनकी पूजा करूं कि कृष्ण की पूजा करूं, कुछ समझ में नहीं आ रही है मुझे। तो जोर जोर से करना, hare krishna hare krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। नारद मुनि बजाए वीणा राधिका रमण नामे, हाँ? पंचमुखी शिव नाचे। नारद मुनि जब वीणा बजाते और राधिका रमण का नाम गाते हैं तो पंचमुखी शिव नाचने लग जाते हैं।
चतुर्मुखी ब्रह्मा नाचे, चार मुखी ब्रह्मा नाचने लग जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पर जो शिव जी है वो स्वयं इस बात को सत्यापित कर रहे हैं। थोड़ा सा आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा कि यह शिव पुराण में भी इस तरह से कुछ लिखा हुआ है अपोजिट वे में, कि शिवजी का गुणगान भगवान विष्णु करते हैं, इस प्रकार से कुछ लिखा हुआ है, लेकिन इस हद तक नहीं लिखा हुआ है जो यहां पर लिखा हुआ है। इस बात को समझिएगा कि बहुत प्रिय है जो भगवान हरि के भक्त हैं, जो उनको शरणागत है, जो कृष्ण भक्त है। साफ साफ लिखा हुआ वासुदेव। आगे देखिए, बहुत सुंदर बात कही जा रही है। चूंकि वासुदेव चरम सत्य है, अतः शिव जी स्पष्ट कहते हैं कि जो भगवान वासुदेव का भक्त है और कृष्ण का शरणागत है वह मुझे अत्यंत प्रिय है। भगवान वासुदेव कृष्ण न केवल सामान्य जनों द्वारा पूज्य है, वरन शिव, ब्रह्मा तथा अन्य देवता भी उनकी पूजा करते हैं। यम ब्रह्मा वरुणेन्द्र रुद्रस्त मरुतः स्तुवन्ति दिव्य है स्तवे है, स्तवे है मतलब पूजन किए जाते हैं ब्रह्मा के द्वारा, वरुण के द्वारा, इंद्र के द्वारा, रुद्र के द्वारा, मरुत के द्वारा, सबके द्वारा कृष्ण की पूजा ब्रह्मा, शिव, वरुण, इंद्र, चंद्र तथा अन्य सभी देवता करते हैं। यही हाल भक्तों का है। जो भी कृष्ण भक्ति करता है, जो यह खोजने तथा समझने का प्रयास करता होता है कि कृष्ण चेतना है क्या, वह तुरंत उनका प्रिय बन जाता है। इसी प्रकार सभी देवता इसकी ताक में रहते हैं कि कौन सचमुच भगवान वसु-, वासुदेव की शरण में है। चूंकि प्रचेता राजकुमार वसु-, वासुदेव के शरणागत, सॉरी, प्रचेता राजकुमार वासुदेव के शरणागत थे, अतः शिवजी इच्छापूर्वक उनसे भेंट करने आए। भगवत गीता में भगवान वासुदेव या श्री कृष्ण को पुरुषोत्तम कहा गया है। वास्तव में वे भोक्ता, परम पुरुष, परम उत्तम दोनों हैं। वे हर वस्तु, प्रकृति तथा पुरुष के भोक्ता हैं। प्रकृति के तीनों गुणों के प्रभाव से जीवात्मा प्रकृति पर आधारित अधिकार जताना चाहता है, किंतु वह वास्तविक भोक्ता पुरुष न होकर प्रकृति है, जिसका वर्णन भगवत गीता के, आ, सातवें अध्याय के पांचवें श्लोक में हो चुका है। अपरेयमितस्त्वन्यां प्रकृतिं विद्धि मे पराम, हाँ, कि जो, जो जीव है वो भी परातत्व है, परा प्रकृति है, लेकिन वो भी अभी प्रकृति के कंट्रोल में आ गया है। इस प्रकार जीव वास्तव में प्रकृति या परमेश्वर की तटस्था शक्ति है। भौतिक शक्ति माया के संग होने से वह प्रकृति पर अन्य-, अधिकार करना चाहता है। भगवत गीता के, अ, पंद्रहवें अध्याय के सातवें श्लोक में इसकी स्पष्ट पुष्टि हुई है। ममे वांशो जीव लोके जीवभूत सनातनः मनःषष्ठानि इंद्रियाणि प्रकृति स्थाने कर्षति। इस बद्ध संसार में जीवात्मा मेरे शाश्वत अंग स्वरूप हैं। वे बद्ध जीवन के कारण मन समेत सह चहो इंद्रियों से संघर्ष करती रहती हैं। प्रकृति पर अधिकार की चेष्टा में जीवात्मा अपने अस्तित्व के लिए कठिन संघर्ष करता है। दरअसल सुपोप सुखोपभोग के लिए वह इतना कठिन श्रम करता है कि भौतिक साधनों का ठीक से उपभोग भी नहीं कर पाता। अतः वह कभी-कभी जीव या प्रकृति कहलाता है, क्योंकि वह तटस्था शक्ति में स्थित होता है। जीव जब जीवात्मा के तीनों गुणों से आच्छादित, जब जीवात्मा प्रकृति के तीनों गुणों से आच्छादित होता है तो जीव संगीता कहलाती है। जीवात्मा दो प्रकार की होती है, क्षर तथा अक्षर। ये सब पढ़ चुके हैं भगवत गीता में। क्षर वे हैं जो च्युत होकर बद्ध हो गई हैं और अक्षर वे हैं जो बद्ध नहीं हैं। अधिकांश जीवात्मा आध्यात्मिक जगत में रहती हैं और अक्षर कहलाती हैं। वे ब्रह्म पद पर होती हैं। वे तीनों गुणों से बद्ध जीवात्माओं से भिन्न होती हैं जो आध्यात्मिक जगत में बद्ध, मुक्त आत्मा होती है। अक्षर तथा अक्षर इन दोनों से ऊपर होने के कारण भगवान श्री कृष्ण तथा अथवा वासुदेव को भगवत गीता में पुरुषोत्तम कहा गया है। निर्विशेषवादी वासुदेव को निर्गुण ब्रह्म बताते हैं, किंतु वास्तव में निर्गुण ब्रह्म कृष्ण के अधीन होता है। निर्गुण ब्रह्म कृष्ण के अधीन होता है, जिसकी पुष्टि भी भगवत गीता के चौदहवें अध्याय के सत्ताईसवें श्लोक में हुई है। ब्रह्मणो ही प्रतिष्ठा हम, ब्रह्म संहिता के पांचवें अध्याय के चालीसवें श्लोक में पुष्टि हुई है कि श्री कृष्ण ही निर्गुण ब्रह्म के स्रोत हैं। यस्य प्रभा प्रभवतो जगदंड कोटि, निर्गुण ब्रह्म श्री कृष्ण के शारीरिक तेज के अतिरिक्त और कुछ नहीं है और इस तेज की किरणों में असंख्य ब्रह्मांड तैर रहे हैं। इस तरह सभी प्रकार से वासुदेव कृष्ण परमेश्वर है। इस प्रकार सभी प्रकार से वासुदेव कृष्ण परमेश्वर है और शिवजी भगवान के शरणागतों पर परम प्रसन्न रहते हैं। शिवजी कृष्ण को जो शरणागत है उनके ऊपर परम प्रसन्न रहते हैं। श्री कृष्ण यही चाहते हैं कि समर्पण पूर्णतः जो हो, जैसा कि भगवत गीता के अंतिम अध्याय अठारहवें अध्याय के छियासठवें श्लोक में इन्होंने इंगित किया है, सर्वधर्मान परित्यज्य माम एकम शरणम व्रज। साक्षात शब्द साक्षात शब्द भी महत्वपूर्ण है। तथाकथित भक्त तो अनेक हैं, किंतु वास्तव में वे केवल कर्मी तथा ज्ञानी होते हैं, क्योंकि वे प्रत्यक्ष रूप से भगवान श्री कृष्ण के भक्त नहीं होते। कभी-कभी कर्मी अपने कर्मों का कर्म फल वासुदेव को अर्पित कर देते हैं, जो कर्मार्पणम कहलाता है। ये सकाम कर्म मान, माने जाते हैं, क्योंकि कर्मी जन भगवान विष्णु को भी शिव तथा ब्रह्मा जैसे देवता मानते हैं। कर्मी जन भगवान विष्णु को, ध्यान दो ध्यान दो, कर्मी जन भगवान विष्णु को शिव तथा ब्रह्मा जैसा देवता मानते हैं, लेकिन ये सत्य बात नहीं है। चूंकि वे विष्णु को देवताओं के समान पद पर मानते हैं, अतः उनके अनुसार देवताओं के प्रति समर्पण वासुदेव के प्रति समर्पण जैसा है। वो समझते हैं किसी भी देवताओं को समर्पण कर लो, वो कृष्ण को ही समर्पण किया, वासुदेव को ही समर्पण किया। किंतु यहाँ पर इस मत का तिरस्कार हुआ है, क्योंकि यदि यह सत्य होता तो शिवजी कहते कि मुझ में, वासुदेव में, विष्णु या ब्रह्मा में समर्पण एक ही है। किंतु शिवजी ने ऐसा नहीं कहा, नहीं कहते, क्योंकि वे स्वयं वासुदेव की शरण में जाते हैं। ध्यान पर दीजिए इस लाइन पर, क्योंकि वे स्वयं वासुदेव की शरण में जाते हैं और कोई भी वासुदेव की शरण में जाता है वह उन्हें परम प्रिय है। यहाँ पर स्पष्ट वर्णन हुआ है। निष्कर्ष यह है कि शिव का भक्त शिव को प्रिय नहीं है, अपितु किंतु कृष्ण भक्त शिव को अत्यंत प्रिय है। हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल।
प्रभु ये श्रीमद् भागवत का 4.24.28 है श्लोक।
यस, अट्ठाईसवां श्लोक है, उसका तात्पर्य है चौथे स्कंद का चौबीसवें अध्याय का अट्ठाईसवां श्लोक है। आनंद है, बोल दो एक बार हरि बोल। शिव जी का भक्त भी शिव जी को कम पसंद है, कृष्ण भक्त ज्यादा पसंद है। पर जनरली बाहर एकदम से बात बोल दोगे आप तो नहीं समझ पाएंगे लोग। पहले बैकग्राउंड होना है सबका, भगवत गीता का, भागवत का। एकदम से जाके बोलो अरे तुम क्या शिव भक्ति करते हो, शिव जी को भी तुम पसंद नहीं हो, ऐसे नहीं होता है, ऐसे नहीं करना है, ठीक है। समझाएंगे इसको और।
तो प्रभु जी बोलने लगते हैं कि नहीं बोल, शिव जी बड़े हैं, कृष्णा छोटे हैं, ऐसे ही बोलते हैं।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला शिव जी क्या कहते हैं उन प्रचेताओं से देखते हैं। वर्णाश्रम में अपने कर्तव्यों का समुचित निर्वाह करने वाला व्यक्ति ब्रह्मा जी का पद प्राप्त कर सकता है। सौ जन्मों तक, सौ जन्मों तक अगर कोई वर्णाश्रम धर्म का समुचित रूप से निर्वाह करेगा, सही रूप से पालन करेगा, तो ब्रह्मा जी का पद प्राप्त कर सकता है। और जब वह उससे भी ऊपर उठता है तो वह मेरे पास आता है। याद रखो, हमने पढ़ चुके हैं इस बारे में, टोटल 64 क्वालिटीज हैं, उसमें से मनुष्य प्रयास कर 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 करके 50 ले सकता है, वो ब्रह्मा जी के बराबर है। और थोड़ा कुछ मेहनत कर ले तो शिव जी के आसपास कुछ पद हासिल कर सकता है। इसलिए शिव जी खुद कहते हैं, और जब वह उससे भी ऊपर उठता है तो वह मेरे पास आता है। परंतु जो मनुष्य प्रत्यक्ष भगवान विष्णु की विशुद्ध भक्ति में संलग्न होता है वह तुरंत वैकुंठ लोक प्राप्त करता है। जो व्यक्ति, अंडरलाइन कर लो प्लीज, परंतु जो मनुष्य प्रत्यक्ष भगवान विष्णु की विशुद्ध भक्ति में संलग्न होता है वह तुरंत वैकुंठ लोक को प्राप्त करता है। हरि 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 हरि।
तुम सब भगवान के महान भक्त हो। तुम सब मतलब कौन? प्रियंका माता जी, तुम सब मतलब कौन? यहाँ पे लिखा हो तुम सब भगवान के महान भक्त हो, किसको बोल रहे हो?
प्रचेताओं को प्रभु जी।
प्रचेताओं को। वेरी नाइस, हरि बोल, कंप्लीट अटेंशन, धन्यवाद। तुम सब भगवान के महान भक्त हो, इसलिए मैं तुम्हें एक ऐसा मंत्र और स्तुतियां प्रदान करूंगा जिनके माध्यम से जीवन के सर्वोच्च लक्ष्य को प्राप्त करना अत्यंत सरल हो जाएगा। कृपया ध्यानपूर्वक इस मंत्र को सुने। तब शिवजी बताने वाले हैं कि मंत्र कौन सा करना है, पूजा कौन सी करनी है, प्रार्थना कौन सी करनी है। शिवजी स्वयं बताने वाले। सोचो, आप सोच रहे हो, कई बार ऐसे सोचते हो ना, शिवजी नाराज हो जाएंगे ना अगर ओनली कृष्ण भक्त। शिवजी खुद बोल रहे भैया मैं तुम्हें बताता हूं, महान भक्त हो तुम, कि और कैसे स्तुति करो भगवान की और कैसे प्रार्थना करो। तो आज हम एक बार जस्ट पढ़ेंगे और कल हम आपको इनको समझाएंगे। प्रश्न उत्तर हम कल करेंगे, आ, बाद में कर लेंगे। कुछ कह रहे हैं कुसुम सरोवर माता जी?
नहीं प्रभु।
अच्छा देखिए अब क्या बताया जा रहा है, क्या मंत्र दिया जा रहा है, क्या उनको प्रार्थनाएं बताई जा रही है। आज मात्र हम इनको पढ़ेंगे। प्रचेतागण करबद्ध खड़े थे और शिवजी उन स्तुतियों का वर्णन करने लगे। हे भगवन, आपकी जय जयकार हो। आप परम पुरुष तथा परमेश्वर हैं और इसलिए आप सबके द्वारा पूजनीय हैं। सृष्टि सूक्ष्म भौतिक तत्वों से निर्मित है और आप उन तत्वों के मूल स्रोत हैं। आप ही सर्वव्यापी वासुदेव हैं जो संकर्षण, प्रद्युम्न तथा अनिरुद्ध के रूप में अपना विस्तार करते हैं। शिवजी भगवान कृष्ण का गुणगान कर रहे हैं। आप ही प्रवृत्ति निवृत्ति तथा इन दोनों के फलस्वरूप उत्पन्न होने वाले कार्य हैं। आप समस्त वरदायकों में सर्वश्रेष्ठ हैं। हे भगवान, मैं आपके उस मूल स्वरूप के दर्शन करना चाहता हूं जो भक्तों को अति प्रिय है। केवल उनके दर्शन से हमारी इंद्रियों की समस्त मांगे पूर्ण रूप से संतुष्ट हो सकती हैं। भगवान के शरीर का रंग वर्षा ऋतु के काले बादलों के जैसा है। अब आज के बाद फिर से मत बोलना कि भगवान के रूप को काल्पनिक बताए। शिव जी बोल रहे हैं भगवान का रूप कैसा है, शिव जी बोल रहे हैं। ये श्लोक भी है, आपको पढ़ना चाहिए श्लोक सारे। तो भगवान के शरीर, ये देखिए, हरि बोल, बोलो भोलेनाथ भगवान शिव शंकर की जय। हरि बोल, क्या बात है, क्या बात है, हरि बोल। <laughs> तो शिव जी जो है प्रचेताओं को शिक्षा दे रहे हैं, उनको सारा ज्ञान दे रहे हैं, वो हाथ जोड़ के खड़े हैं और उनका गुणगान किए जा रहे हैं। सुनते जाइए, दर्शन करते जाइए।
भगवान शरीर, भगवान के शरीर का रंग वर्षा ऋतु के काले बादलों जैसा है और वर्षा की बूंदों के ही समान भगवान के अंग चमचमाते हैं। भगवान का अति सुंदर मुख, कमल सदृश नेत्र, सुंदर नासिका और इतनी सुंदर मुस्कान से सुसज्जित हैं कि देखने वाले मंत्र मुग्ध रह जाते हैं। भगवान के काले घुंघराले केश हैं और उनकी तिरछी चितवन, उनके मुखारविंद की उत्कृष्ट सुंदरता में चार चांद लगा देती है, अर्थात वो तीन तरह से जो टेढ़े खड़े रहते हैं। हवा के झोंकों से लहराते भगवान के वस्त्र, देख रहे हो आप, वस्त्र लहरा रहे हैं, आर्टिफिशियल नहीं है ये, पंखा लगा के नहीं लगाया है। उनके चमकीले कुंडल, प्रकाशवान मुकुट, कंगन, हार, नुपुर, कमरपट्ट तथा अन्य आभूषण मिलकर उनकी सुंदरता में वृद्धि करते हैं। सब कुछ देखिए, कमरपट्ट भी लगे हुए हैं, हाथ में कंगन भी है, कुंडल भी है, मुकुट भी है, हार भी, नुपुर भी, कमरपट्ट भी, सब कुछ लगा हुआ है। तो ऐसी इमेजिनरी फॉर्म नहीं है ये, जैसा वर्णन किया ऐसा बनाया गया। भगवान के कंधे सिंह के समान विशाल हैं और उनका वक्ष स्थल कौस्तुभ मणि से सुशोभित है। उनके वक्ष पर सुनहरे घुंघराले श्रीवत्स नामक बालों का गुच्छा कसौटी के पत्थर पर पाई जाने वाली सुनहरी रेखाओं को मात देता है। भगवान का गोल उदर बरगद के पत्ते के समान प्रतीत होता है और, और उस पर उभरी तीन रेखा अत्यंत सुंदर दिखती हैं, सुंदर दिखती होती हैं। जब भगवान श्वास लेते हैं और छोड़ते हैं तो उन रेखाओं में हुई हलचल से उनकी सुंदरता और बढ़ जाती है। भगवान की नाभि इतनी गंभीर है कि प्रतीत होता है मानो संपूर्ण ब्रह्मांड वहां से प्रकट होकर पुनः उसमें प्रवेश करने के लिए लालायित हैं। ये तो सत्य बात है कि भगवान के नाभि से ही सब कुछ आया। भगवान के नितंब नितंब सुनहरी कढ़ाई वाले पट्टे से ढके हैं। देख सकते हैं ये जो भगवान के कमर पर जो बांधी गई है उस पर कढ़ाई की गई है, या कह सकते हैं हमारी भाषा में एम्ब्रॉयडरी की गई है। उनके सुन, सुंदर चरण कमल, पिंडलिया, जंघाए और सुन घुटने अत्यंत मनोहारी हैं और इसलिए उनकी संपूर्ण देह अत्यंत सुडोल प्रतीत होती है। हे भगवान, आपके दो चरण कमल नवीन कमल की दो पंखुड़ियों के समान हैं। उन चरणों के नाखूनों से इतना अद्भुत प्रकाश उद्दीप्त होता है, उन पर ध्यान किए जाने पर भक्तों के हृदयों में व्याप्त अंधकार तत्क्षण विनष्ट हो जाता है। इसलिए जो मनुष्य अपने अस्तित्व को शुद्ध करना चाहते हैं उन्हें भक्ति योग का पालन करते हुए आपके चरण कमलों पर ध्यान करना चाहिए। शुद्ध भक्ति का संपादन करने से ही आपको संतुष्टि संतुष्ट किया जा सकता है। इस तथ्य को जानने वाला मनुष्य यदि वास्तव में जीवन की पूर्णता प्राप्त करके करने के लिए गंभीर है तो वह फिर वह क्यों किसी अन्य योग विधि का को अपनाएगा। दुर्जय काल बंद कर दीजिए। दुर्जय काल अपनी भ्रकुटियों के हिलाने मात्र से, आप जब भ्रकुटिया हिलाते हैं तो दुर्जय काल अपनी भ्रकुटियों के हिलाने मात्र से संपूर्ण ब्रह्मांड को विनष्ट कर सकता है, परंतु ऐसा काल उन भक्तों के पास तक नहीं भटकता जिन्होंने आपके चरण कमलों का पूर्ण आश्रय स्वीकार किया है। आपके शुद्ध भक्तों का लव मात्र संग भी, संग सब भी ऐसे वरद प्रदान कर सकता है जिनकी तुलना स्वर्गीय सुखों तथा मुक्ति से भी नहीं की जा सकती। एक बार अंडरलाइन कर लो प्लीज, दो बार अंडरलाइन करो, तीन बार अंडरलाइन करो इस बात को। <clears throat> आपके शुद्ध भक्तों का संग का लव मात्र संग, लव मात्र मतलब कितना होता है? लव मात्र छोटा सा। तो चैतन्य चरितामृत में भी ये बात कही गई है। हाँ, लव मात्र, लव मात्र, लव मात्र, साधु संग, साधु संग, साधु संग,
प्रभु जी एक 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 बट एक बटे ग्यारह सेकंड।
एक बटे ग्यारह सेकंड, हरि बोल। <laughs> लव मात्र, साधु संग, साधु संग, साधु संग, सर्वशास्त्र कहे, लव मात्र साधु संग सर्व सिद्धि होए। इसलिए मैं पूरा कॉन्फिडेंटली कहता हूं, जो भी मुझे मिलता है, <clears throat> अगर एक बार भी प्रभुपाद जी की पुस्तक के संपर्क में आए हो, एक बार भी प्रभुपाद जी के संस्था के संपर्क में आए हो, एक बार भी प्रभुपाद जी के भक्तों के संपर्क में आए हो, एक बार भी हरे कृष्ण मंदिर गए हो, जिंदगी आज नहीं, कल नहीं, परसों नहीं, एक साल बाद नहीं, या दो साल बाद नहीं, पांच साल बाद नहीं, दस साल बाद नहीं, भले बीस साल बाद नहीं, तीस साल बाद नहीं, भले, पर वापस से कृष्ण भक्ति में आओगे और जिंदगी बदलेगी, बदलेगी और बदलेगी। आप में से कुछ लोग यहाँ उदाहरण हैं, बता सकते हैं अंत में जब पूछेंगे आपसे। <clears throat> तो कहा जा रहा है कि आपके शुद्ध भक्तों का लव मात्र संग भी ऐसे वर प्रदान कर सकता है जिनकी तुलना स्वर्गीय सुखों अथवा मुक्ति से भी नहीं की जा सकती। इसलिए मैं आपसे याचना करता हूं कि मुझे उन भक्तों का संग प्रदान करें। स्वयं शिव जी कह रहे हैं प्रचेताओं के साथ में खड़े होकर के, हे नाथ, आपकी महानता का पूर्ण अनुभव करना संभव नहीं है, परंतु यह देख कर कि किस प्रकार आपकी काल शक्ति द्वारा सृष्टि प्रत्येक सृष्टि प्रत्येक वस्तु सृष्टि की प्रत्येक वस्तु नष्ट हो जाती है, हम आपकी महानता का किंचित अनुभव कर सकते हैं। जिस प्रकार वायु आकाश में बादलों को चित्रा देती है, उसी प्रकार अदृश्य काल प्रत्येक वस्तु को नष्ट कर देता है। और इस दृष्टि से हम अप्रत्यक्ष रूप से सृष्टि के प्रत्येक कार्य में आपके हाथ देख सकते हैं। इस भौतिक संसार में प्रत्येक व्यक्ति अनियंत्रित लोभ से ग्रसित होकर योजनाएं बनाने में पागल है। क्या बोला है, क्या बोला है, बोलो देखो, बढ़िया क्या बोला है देखो। इस भौतिक संसार में प्रत्येक व्यक्ति अनियंत्रित लोभ से ग्रसित होकर योजनाएं बनाने में पागल हैं, परंतु भगवान आप सदैव सचेत रहते हैं और सही समय आने पर प्रत्येक को उसी प्रकार ठार देते हैं, उसी प्रकार ठार देते हैं, खत्म कर देते हैं, मृत्यु को प्राप्त कर देते हैं। जिस प्रकार एक सांप सहजता से चूहे को पकड़कर उसे निगल जाता है, इसलिए जो व्यक्ति आप जानता है कि आपका भजन नहीं करने से उसका जीवन व्यर्थ चला जाएगा, वही केवल बुद्धिमान है। Smile please, big smile. Haribol, all intelligent devotees here. Haribol. <laughs> यजंती ही सुमेधसा, जो बुद्धिमान व्यक्ति है वही आपको भजेगा। <clears throat> और दुनिया उस बुद्धिमान को क्या बोलेगी? पागल हो गया क्या, जब देखो तो यात्रा जाता है, जब देखो तो क्लास अटेंड करता रहता है, ऑफिस में, हॉस्पिटल में, घर में है, कहीं पर भी है, जब देखो तो क्लास अटेंड करता रहता है। क्या हो गया आपको, माला करते रहते हो, हाथ टूट गया क्या, हाथ ऐसे लगा रहता है बस हर समय। <laughs> दुनिया इनको पागल कहती है, लेकिन शिव जी उनको क्या कहते हैं? शिव जी उनको क्या कहते हैं?
बुद्धिमान प्रभु जी।
बुद्धिमान।
बुद्धिमान प्रभु जी।
बुद्धिमान प्रभु जी।
कोई और नहीं, कोई और नहीं, कोई और नहीं, स्वयं शिव जी कहते हैं बुद्धिमान, मोस्ट इंटेलिजेंट। हाँ, और भी बातें हैं, आज के लिए आई थिंक यहीं पर समाप्त करते हैं। और बहुत ही सुंदर आनंद आ रहा है, इन पॉइंट्स को नोट करना है। और दुनिया जिनको पागल कहती है, शिव जी उनको बुद्धिमान कहते हैं, और वो कोई नहीं, वो कृष्ण भक्त हैं जो हरे कृष्ण मंत्र जप करते हैं। हरि हरि बोल। आप सब लोग कोई ना कोई मेरे को मदद कीजिए, इतना अच्छा डिस्कशन करते तो उसमें से। और Subscribe नहीं किया वो Subscribe. यस, प्रश्न।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा।
प्रभु जी आप थोड़ा सा प्ले के बारे में बता दो ना कि कैसे प्ले होती है, मतलब दो टाइप की होती है ना प्ले। उस टाइम में मैं क्लासेस वगैरह नहीं ली थी तो थोड़ा सा थोड़ा संक्षिप्त में बता सकते हैं।
प्रलय।
यस प्रभु जी।
एक होती है आंशिक प्रलय और एक होती है महाप्रलय। आंशिक प्रलय ब्रह्मा जी की रात्रि के समय होती है, जब ब्रह्मा जी की रात्रि प्रारंभ होती है, और महाप्रलय ब्रह्मा जी के जीवन काल की समाप्ति के बाद होती है, जिसमें सारे के सारे ब्रह्मांड नष्ट होकर के महाविष्णु में प्रवेश कर जाते हैं। आंशिक प्रलय में जो कि पृथ्वी लोक से नीचे के और ऊपर के लोक जो जन लोक, स्वर्ग लोक, महरलोक तक हैं, वो लोग वो लोग सारे नष्ट होकर के गर्भोदकशायी विष्णु में प्रवेश कर जाते हैं।
Thank you Prabhu ji.
Hare Krishna. और कोई? हरे कृष्णा। कोई प्रश्न?
hare krishna. किसी को कुछ कहना है, बताना है? कृष्ण भावनामृत का जो मैंने कहा था कि जीवन में कभी ना कभी अगर थोड़ा भी संग किया है दोबारा वापस आओगे।
यस प्रभु जी, बिल्कुल।
हाँ ठीक है, तो कुछ और कहना नहीं है किसी को? कोई प्रश्न नहीं? समाप्त करें?
प्रभु आपकी यात्रा कैसी रही अयोध्या की?
यात्रा बहुत अच्छी रही माता जी, बहुत बढ़िया रही, सब दर्शन अच्छे से हुए।
दर्शन अच्छे से हुए प्रभु?
रिकॉर्डिंग ऑफ कर सकते हैं।